Let's do question number 19th of exercise 10a, question number 19th is from each of the given pairs find which ratio is larger, हमें ये बताना है इन दोनों ratio में से कौन सी बड़ी ratio है, तो first part है 3 is to 4 और 9 is to 16, first part लिख लेते हैं 3 is to 4 और 9 is to 16 तो इसको देखिए 3 upon 4 लिख सकते हैं और 9 upon 16 लिख सकते हैं, अब क्या करेंगे इस को compare करने के लिए, हम जैसा कि हम decimals में करते थे, बिर्कुल सेम में वैसे ही करेंगे, हम इन दोनों के denominator już same करेंगे, तो दोनों के denominator सेम करने के लिए हम LCM लेंगे तो LCM ले लेते हैं दोनों के denominators लिखके 4 और 16 तो देखिए 2 2s are 4, 2 8s are 16 2 1s are 2, 2 4s are 8 यह हम अल्रेडी कर चुके हैं प्लीज वो chapter देखना सारे chapters पहले करिएगा revise तभी आपको यह चीज समझ में आएगी अब देखिए LCM कितना आजाएगा 2 की 4 times multiply तो 2 2s are 4, 2s are 8, 8 2s are 16 आगया LCM अब यहां पे तो 16 already है तो इस में इस 4 में क्या multiply करूँ कि 16 हो जाए देखिए यह जो 4 है इस 4 में क्या multiply करूँ कि 16 आजाए हमें पता है 4 के table में 4 4s are 16 होता है तो इसका मतलब हमें 4 की multiply करनी है तो into 4 और into 4 तो यह कितना आगया 3 4s are 12 and 4 4s are 16 अब यहां और 9 upon 16 as it is क्योंकि इसका denominator already 16 था अब आप देखेंगे इन दोनों में denominators तो सेम है numerator किसका बढ़ा है 12 वाला तो 12 बढ़ा है 9 से तो हम यह कह सकते है 12 upon 16 is greater than 9 upon 16 और हम इसकी original value लिख देंगे 12 upon 16 की original value है 3 upon 4 तो 3 upon 4 greater than 9 upon 16 as it is क्योंकि हमने कोई भी multiplication नहीं की थी तो 3 upon 4 is bigger than 9 upon 16 is the answer let's do next part now next part is 5 is to 12 और 17 is to 30 second part में लिखना है हमे 5 is to 12 और 17 is to 30 तो हम इसको fraction में लिख लेंगे तो 5 upon 12 बढ़ा है और या 17 upon 30 यह बताना है तो सबसे पहले LCM ले ले लेते हैं दोनों के डिनॉमिनेटर्स का 12 और 30 का डिनॉमिनेटर्स का LCM लिया तो देखें 2 6 और 12 2 1 2 2 5 और 10 अब अगें 2 से 2 3 और 6 और 15 as it is अब 3 से 3 1 3 5 और 15 अब 5 से चला गया 5 1 5 तो LCM कितना आ गया देखें 2 into 2 into 3 into 5 तो यह कितना आ गया 2 2s are 4 4 3s are 12 and 12 5s are 60 60 आ गया तो अब देखें यहां पर 12 की multiply किस से करूं 12 की multiply किस से करूं की answer हमारा 60 आ जाए क्योंकि LCM 60 आ रहा है obviously 5 से तो 5 अपॉन 12 की दोनों की उपर नीचे 5 से multiply हो गई और अब देखें 17 अपॉन 30 30 को अब 60 बनाना है नीचे डिनॉमिनेटर में जो 30 है उसको हमें 60 बनाना है तो हमें पता है 32 से 60 तो 2 से multiply कर देंगे तो यह कितना आ जाएगा 55 से 25 अपॉन 60 और 34 17 टूसर 34 अपॉन 60 तो हमें पता चल गया 25 अपॉन 60 छोटा है किस से 34 अपॉन 60 से कैसे पता चला देखिए अब हमारी डिनॉमिनेटर तो सेम हो गए नियूम्रेटर जिसका बढ़ा है वही वैल्यू बढ़ी है तो अब हम इसकी ओरीजनल वैल्यू लिख देंगे तो यह थी इसकी ओरीजनल वैल्यू 5 अपॉन 12 चोटा है किस से 17 अपॉन 30 से let's do third part now third part is 3 इस to 7 और 4 इस to 9 तो third part लिख लेते है third part है हमारा 3 इस to 7 और 4 इस to 9 तो अब इसको fraction में लिख लिया 3 इस to 7 और 4 इस to 9 आप देखे, 7 और 9 का LCM निकाले, तब भी इन दोनों को जो multiply करके आएगा वही answer होगा, देखे, 3 से जाएगा, 7 as it is, 3, 3 is a 9, again 3 से गया, 7 as it is, 3, 1 is a 3, और 7, 1 is a 7, तो LCM कितना आ गया, 3 into 3, आप चाहें तो directly भी देख सकते है LCM कितना आ रहे, देखे, 3, 3 is a 9, 9, 7 is a 63, तो इसका मतलब इस 7 को हम 9 से multiply कर देंगे, और इस 9 को 7 से multiply कर देंगे, तो नीचे गा denominator, कितना आ जाएगा, 63 ही आ जाएगा, तो उपर नीचे 9 से multiply हो गई, और 4 upon 9 के case में 7 से multiply हो गई उपर नीचे, तो यह आ गया, 9 3s are 27 upon 63, और 7 4s are 28 upon 63, तो अब देखिए, denominator सेम होते ही, हमें पता चल गए, numerator किसका बढ़ा है, यह वाला 28 बढ़ा है, तो हम कह सकते हैं, 28 upon 63 छोटा है, किस से, 28 upon 63 से, तो हम इंकी original value लिख देंगे, that is 3 upon 7 is less than 4 upon 9 answer, let's do 4th part now, 4th part is 1 is to 2 और 13 is to 27, 4th part is 1 is to 2 और 13 is to 27, अब हम इंको fraction में लिख लेते हैं, 1 upon 2 और 13 upon 27, आप देखिए, यह दोनों एक दूसरे में कोई भी common नहीं है, तो 27 की multiply इस में, इस fraction में और 2 की multiply इस fraction में, सीधा-सीधा directly कर दीचे, कोई LCM निकालने की ज़रूरत नहीं है, तो 2 into 27 और उपर भी 27 की multiply, और इसी तरीके से 13 upon 27 में, उपर नीचे 2 की multiply, तो यह कितना आ गया है, 27 upon, यह कितना आ गया है, 2 7s of 14, 2 2s of 4 and 5, 54, और 13 2s होता है, 26 upon 54, अब देखिए, दोनों के डिनॉमिनेटर सेम होती, नुमिरेटर हमें पता चलके 27 बढ़ा है, 26 से, तो हम लिख सकते हैं, 27 upon 54 is bigger than 26 upon 54, और हम इंकी original value लिख देंगे, that is 1 upon 2 is bigger than 13 upon 27, answer.